देश के पूर्व प्रधान मंत्री और भारत रतन अटल भिहारी वाजपे की जैनती पर राज़दानी शिम्रा के इरेच मैदान पर कायक्रम का आयोजन किया गया इस तोरान पूर्व मुख्य मंत्री जारम ठाकूर के साथ बीजेपी निताओं ने अटल भ्यारी वाजपे की प्रतिमा पर श्रदा सुमन अत्वित किये। इस तोरान बीजेपी निताओं ने अटल भ्यारी वाजपे के हिमाचल परदेश के साथ खास लगाव को भी याद किय हिमाचल परदेश की पूर्व मुख्य मंतरी जारम ठाकू ने कहा कि भात्रतन अटल भ्यारी वाचपे का हिमाचल परदेश से खास नाता रहा है वे कई बार हिमाचल परदेश आए हिमाचल को अपना दूसरा घर माना करते थे जारम ठाकों ने कहा कि अटल ब्हारी वाजपे का हिमाजल प्रदेश की लोगों के साथ खास नाता था अपनी भीन कवीता शैली और वागपरता के लिए पक्षी पक्षी लोग उन्हें घंटों बैट कर सुना करते थे उन्होंने कहा कि अटल बहरी बाजपे जी का आज जनम दिन है और स्वभाविक रूप से हम सब लोगों के लिए एक भावुक ख्षन भी है अटल जी देश के पदान मंत्री रहते हुए चाहे वो विपक्ष के नेता रहे हिमाचल के साथ उनका एक बहुत ही एक रिष्टा था भावुक रिष्टा था और तमाम व्यस्तताओं के बाबजूद भी हर वर्ष हिमाचल परदेश में आकर के मनाली में ठैरते थे प्रीनी के गाउं में कवीताइन लिखते थे कवीताइन सुनाते थे और हिमाचल के लोगों के साथ इस परकार के करिष्टा उनने काईम किया जिसे हिमाचल के लोग कभी भूल नहीं सकते हैं बतौर पदान मंत्री अटल वहरी बाज़पी जी का देश के लिए एक बहुत बड़ा योगदान रहा और एक पदान मंत्री के नाते भारत की छबी राष्टी अंतराश्य स्थर पर जिस परकार से उनने एक मजबूत भारत आगे बढ़ता हुँ भारत इस दिश्टी से भी भूलने सकते हैं उनके योगदान को आज पूरा देश सुमरंट करता है और भारती जनता पार्टी के बहुत ही प्रिये नेता के रूप में वो लंबे समय तक पार्टी में हम सब का मागदशन करते रहे हम सब को सने देते रहे और देश के सबसे ऐसे एक नेता के रूप में जहां उनकी एक छवी इमानदारी के रूप में और इमानदारी के साथ साथ में एक बहुत लोग प्रिये हैं यानि कि विपक्ष के लोग भी उनको सभाब में सुनने के लिए सारा काम छोड़ करके आते थी ऐसे नेता जिनका हिमाचल के साथ इस परका करिष्टा है रहा है और सौभाबिक रूप से हम उनके हिमाचल के साथ इस सने को भी नमन करते हैं और उनके लोगदान को भी समर्ण करते हैं जो भारत वर्ष्ट के लिए उनका रहा है